इसकंद पुराण करती है जिस व्यक्ति पर करजा बहुत जादा मात्रा में हो जाता है और करजा चूकता नहीं है आप बहुत प्रयास कर लिए करोड़ों रुपे का करजा हो गया यहां से लिया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया तो इसलिए प्रशास्निक कारे के लिए मानसिक टेंशन में परिशानियों में बटकेश्वर महादेव का इसमर्ण किया जागा और यदि निवेदन करूँगा बहुत जादा यदि आपको करजा हो गया है बहुत जादा करजा हो गया और वो करजा चूकी नहीं रहा तो थोड़े दिन बढ़के पेड़ के नीचे आप बटकेश्वर महादेओ के लिए एक लोटा पानी उसमें थोड़ा सा पिसा हुआ चावल चावल पीस के गला लेना चावल को और पीस लेना पीस के उस पानी में मिला ले और मिलाकर उसमें थोड़ी सी हल दी पिसी हुई डालकर बटकेश्वर महादेओ के नाम से बढ़के पेड़ के नीचे अपनी कामना करकर जो करजा हुआ है उस करजे का भान देते हुए स्मन देते हुए छोड़ दी महाराज दो या तीन सुमबार एक ही जगा पर करना तीन सुमबार वाद महीं से बढ़के पेड़ की थोड़ी सी जड़ उठा लाना और जड़ को कोई धागे में बान कर या तो अपनी गले में डाल लो या अपनी जेब में पटक लो उसको थोड़े दिन पटक कर रखना लगवग लगवग दो से तीन महीना पटक कर रखो वो जड़ जैसे बढ़का पेड़ विस्तार होता है पानी गिरे ना गिरे जल बरिष्टी हो ना हो गर्मी पड़े ना पड़े उसको कोई परक नहीं पड़ता बढ़का ब्रक्च आप रूप पहलता जाता उसकी जड़े अपने आप प्रबल होती है उसी तरह ये बटकेश्वर महादेव कहीं से भी अगर जड़ आपके पास में रखी है एक महीना दो महीना तीन महीना तक तो ये जड़ अपने आप लच्चमी को पकड़ कर खीच कर लाती है और करजे से मुक्त कर दे बटकेश्वर महादेव का इसमन सुक का देना हो मारा ऐसा कोई कार नहीं जिसमें पशुपती वरत लाक ना करो बस दिल से अगर आपने पशुपती वरत करा है बाबा विश्वनात के पाँच पशुपती वरत होते हैं किसी भी सुंबार से चालू कर सकते हैं बस करना क्या है सुबा पूजन की ठाली लगा कर लेकर जाना है संकर भगवान के शिवलिंग की पूजन करना है मंदिर में अभी शेक पूजन करो वो थाली भापिस लेकर आजाओ घर में रग दो उसी थाली में शाम के समय प्रदोश काल में सूरी डूब रहा हो उसके कुछी समय के बाद आप आनंद में छे दिये घर से लेकर जाओ थोड़ा सा मीठा बना कर लेकर जाओ और पांच दिये संकर जी के मंदिर में लगाओ पूजन करने के बाद में मीठे के तीन हिस्से कर दो दो हिस्से बाबा के मंदिर में अलग-अलग रखी है एक ही प्लेट में तो हिस्से नहीं रखना है दोनों हिस्सों को अलग-अलग काटोरी में अलग-अलग दोने में अलग-अलग प्लेट में बाबा को रख दो और एक हिस्सा एक दिया लेकर आ जाईए घर के दरवाजे में प्रवेश करते समय राइट भाग में एक दिया गी का लगा दीजी जो लेकर आयो मंदे से उसको जला के नहीं लाना है वहीं पर जलाना दरवाजे के पास आराम से बेटो दिया जलाओ और परशाज लेकर अपनी कामना करकर घर के अंदर सीधा पाऊं रखकर अंदर चले जा सुबहरे फर्याल करो शाम को भोजन करो जब भोजन करो उस समय पर जो मीठे का आप भोग लगाया था भोलनाजी को जिसका एक हिस्सा लेकर आयो सबसे पहले भोजन में वो हिस्सा का परशाद का जो हिस्सा लेकर आयो उसमें से किसी को वो हिस्से में से परसाद नहीं देना चाहे घर में बच्चे हो चाहे बड़े हो आपको ज़्यादा परसाद ले जाना तो अलग से ले जाओ पर उस हिस्से में से किसी को परसाद नहीं दे और वो परशाद पहले पाकर फिर आप भोजन प्रशादी गरण करें पर इसका नियम यह है कि परशाद जब आप लेकर आते हैं आपको पहले भी कथा में कहां कि शंकर का परशाद रात भर नहीं रखा था जितनी जल्दी आप परशाद का हिस्सा लेकर आए हैं आदे घंटे के अंदर कोन घंटे के अंदर आपको वो परशाद पाना है और भोजन करना ही है यह नहीं कि सवाएंगे इंतजार कर रहे हो दस बज गई ग्यारा बज गई परशाद आपका इंतजार कर रहे है जो परशा कितना सुंदर कहा है सास्त्रों में कि केवल एक देव अधिदेव महादेवे कैसे होते हैं जिनका परशाद रात भर नहीं रखाता कहां से लिए आए परशाद लाकर ताजा रहता है जब तक आब पाते हैं फिर वो खिरीज में रख देते हैं फिरीज में रखा रखा, किसी ने खाया, नहीं खाया, जितने समय तक फिरीज में परशाद रखा रहता है, वो इंतजार करता है कि कोई मुझे परशाद भक्षन करे, परशाद का मतलब होता है प्रभू का साक्षाद दर्शन, परशाद का मतलब ही यह यह प्रशाद, प्रभ रखे हुए, परशाथ पढ़ा हुआ है, फ्रीज में रखा हुआ है, रखा हुआ है, बेटा खाएगा, बव खाएगा, ये खाएगा, वो खाएगा, फिर धीरे धीरे वो बद्धूा देना परार्म कर देता है, जिससे घर में बड़ी बिमारी फेलने लगती है, बड़ा समय पर पव कई लोग करते हमारा जी हमने ये वीमारी कांसे आ लिए पर प्रशाद का लाकर महिनों तक पढ़ा हुआ है इंतजार कर रहे हैं खाएंगे आखरी मैं फिर काम बाली को दे दिया काम बाली इतनी चतुराज के जमाने की बासी माल खाये रहे लाकूं कौन को पढ़ा जितना आपको पाना है जितना आपको लेना है उतना प्रयोग जादा रखतर बहुत दिनों तक पढ़ा है थोर रखिये मौन थाल रखाये लड़ रखाये पेडा रखाये कुछ समान रखा नहीं नहीं भाई जितना बने उतना लाओ नहीं तो किसी को तुरंट बाट दो समापन करो पर अपने यहां पर बहुत दिन तक रख कर उसका बाबा स्वयम मेरा श्री जी बाबा मेरे तुर्पती बाबा मेरा गोरधन नात मेरा भोले ना उस परसाथ के प्रवेश करूँ पर तुकराएं नहीं पड़ाएं रखा रहें दो मन नहीं करता सक्तियों जैसा कर्म मत करो जिससे हमें कश्ट कि रखा करा हमारा बहुत काम हुआ अब कई लोग करते हमने करा पर हमको अभी तक उसका कानन है कि तुम बहुत देर तक परशाथ को इंतजार गरा रहे हैं तो भाबा भी आपको इंतजार करा रहा है किरा अहीं छगला विश्वनात भी इंतजार है कि उस समय वधिका भाह बहामना थे गविए निगाहटी दुरगट्बिना घर्टी कि अ कि बैस कि द्यान डटो हम हम कोई कि हम पूजन करतें हम पाठ करतें हम अरचना करते अधुर्ण करतें हम भगवान की सेवा करतें फिर दुख हम कोई क्यों आता है कि अउस का इसका कारण के वल इतना से क्यों धुक्श हम खुद बूलातें है दूसरा नहीं हम सोता पशुपति व्रत पाज व्रत करो पाज व्रत कूर्ण होने पर कई माता है कि बीच में अमारे व्रत शूट जाते हैं रजसुला धर्म के समय पर तो ब्रत तो करना पड़ेगा पर पूजन नहीं होगी और वो गिंती में भी नहीं आएगा पर ब्रत करना है पर गिंती में नही दिये आपने लगाएं उसी गिंती में आए और महाराज पाच वरत जब पून हो जाएं पाच वरत रहे तब एक नरियल श्रीफल उस पर एक मोली नाड़ा लच्छा लपेट कर उस पर ग्यारा रुपे रख कर कोई आपको किसी को ना भोजन कराना है ना भंडारा करना है केव किती कर देना बाबा मेरी ये कामना से मैंने ये व्रत किया जो पशुपती व्रत इस तंद पुराण में लिंग पुराण में नरवदा पुराण में शिव महा पुराण में पाधम पुराण के अंदर वर्णन किया वो व्रत मैंने किया बाबा मेरे इस व्रत को स्विकार करन मेरी कामना पूर्ण करना बाबा को जोली पसार कर प्रणाम करो और अपने घर को चल ज़र। बस यही पांच व्रत का विधान है। पशुपती व्रत ऐसा कोई काम नहीं जो ना हो। बस दिल से अगर व्रत किया है तो बाबा मनो कामना पूर्ण तो करे ही है। वनो साथ कि आप हमारे घर के छाहे घर की धन्मपतनी हो जा ह हूं कोई प्रॉबलम होती है मंसे कह ज़रित पहशुपती व्रत कर लों। बस पशुपति प्रत में आपका भाव शुब्द होना चाहिए निर्मल चित निर्मल मन सो मोही पावा मोही छल छिद्र कपट ना भावा निर्मलता के भाव में बगवान मिल सकता और फिर निवेदन करूंगा एक लोटा पानी चड़ाओ ना चड़ाओ पर बाबा से दिल से आप मिलो तो एक बार दिल से उसे कहो तो शिव शंकर का पशुपति व्रत केवल संसारिक मनुष्य ही नहीं करता यह पशुपति व्रत देवता भी पर हर हर महादेव देओगा उटायो